जय श्री राम। कर्ज एक जीवन की बहुत बड़ी समस्या है और कहा जाता है शास्त्र में, ध्यान रखिए कि कर्ज किसी भी प्रकार का हो वो आपको उतारना ही है। चाहे आपने किसी से कुछ लिया है, चाहे किसी को मानसिक पीड़ा दी है, शारीरिक पीड़ा दी है, चाहे किसी से धन लिया है, तो ऐसे परिस्थिति में उसको निश्चित रूप से आपको उतारना ही है जीवन में। बिना उतारे आप उसको रह नहीं सकते हैं। लेकिन धन का कर्ज बड़ा परेशान करता है। अच्छा, धन का कर्ज उतरे कैसे? कई लोग ऐसे हैं जो कर्ज तो प्राप्त कर लेते हैं लेकिन किसी भी प्रकार से वो कर्ज उतर नहीं रहा होता है। कितना भी कमा ले सब खर्च हो जाता है, घर में कुछ बचता ही नहीं है। कर्ज ले लिया है, वो कर्ज उतारे कैसे? कई बार तो ऐसा हो जाता है कि लोग सुसाइड इत्यादि तक कर लेते हैं कर्ज की पीड़ा में, बड़ा दुख लगता है। लेकिन श्री रामचरितमानस में गोस्वामी जी एक शब्द कहते हैं कि जो संपत्ति शिवराम नहीं दीन दिए दसमात, सोई संपदा विभीषण नहीं सकुच दीन रघुनाथ। देव की आराधना, परमात्मा की आराधना आपको कर्ज से मुक्ति दिला सकती है। और वो भी देव आदि महा देवाधिदेव महादेव अगर चाह लें तो फिर तो कुछ भी असंभव है ही नहीं। तो क्या करना है आपको? आपको कमल का पुष्प लेना है। ये जो उपाय बता रहा हूं ना, रुद्र संहिता का उपाय है, बड़ा सुंदर उपाय है। कमल का पुष्प लेना है, बेल का पत्र लेना है। कमल का पुष्प और बेल पत्र साथ में लें और ले जा करके और शुक्रवार के दिन भगवान शिव देवाधिदेव महादेव को चढ़ा दें और समर्पित कर दें कि प्रभु मेरे पास कोई रास्ता नहीं है, मैं नहीं जानता हूं मेरे साथ ये सब कुछ क्यों हो रहा है या मेरे परिवार में ये सब क्यों हो रहा है, बस अपनी ये कृपा प्रदान कीजिए, मेरे जीवन में धन आ जाए, मेरा कर्ज उतर जाए। बस ये प्रार्थना करते हुए प्रत्येक शुक्रवार को ये उपाय करना शुरू कर दीजिए और डेट नोट कर लीजिए जब से शुरू किया है, और मुझे लिखकर बताइएगा भी। आप देखेंगे आपका कर्ज ऐसे उतरेगा, ऐसा चमत्कार होगा कि आप जीवन में सोच भी नहीं पाएंगे। भगवान कृपा करें, आपका जीवन सुख समृद्धियों से परिपूर्ण हो। इन्हीं शुभकामना के साथ जय श्री राम। बहुत धन्यवाद।